क्या आप प्रेग्नेंट हैं और आपकी डिलीवरी हाल ही में होने वाली है? तो आपके मन में कहीं ना कहीं ये सवाल तो ज़रूर चलता होगा कि आपको बेबी बॉय होगा या बेबी गर्ल्स होगी। तो दोस्तों देखिए, आज की वीडियो में आपको बताऊंगी कि आप कैसे पता लगा सकते हैं। देखिए, लेकिन ये चीज़ जो है क्लियर पूरी तरह से हंड्रेड परसेंट क्लियर करना तो नहीं होता कि कोई भी बॉडी देख के नहीं बता सकता है कि आपको लड़का होगा या लड़की होगी। लेकिन आपने सुना होगा कई बार कि जो हमारे पूर्वज हैं, बड़े बूढ़े लोग जो हैं, जो हमें बताया करते हैं, जो कि हंड्रेड परसेंट बोलते हैं कि नहीं आपको लड़का होगा या फिर लड़की होगी, इस तरह से बोलते हैं। तो कहीं ना कहीं उनकी जो बातें होती हैं ना, कुछ हद तक सही भी हो जाती हैं। और यही चीज़ जो है, आप सिर्फ इस वीडियो के थ्रू थोड़ा बहुत इससे अंदाज़ा लगा सकते हैं, आपको ये पता चल जाएगा कि आपको लड़का होगा या लड़की होगी, ठीक है। तो आप कैसे पता कर सकते हैं वो मैं आपको इस वीडियो में बताने वाली हूँ, ठीक है। और आगे आपको ये भी बताऊंगी कि आपको लड़की के क्या-क्या सिम्टम्स होते हैं। नेक्स्ट वीडियो जो मैं बनाऊंगी उसमें आपको बता दूंगी कि लड़की के क्या-क्या सिम्टम्स होते हैं उसके बारे में। तो वीडियो में लास्ट तक रहिएगा, ठीक है। तो चलिए बात कर लेते हैं सबसे पहले, देखिए पेट का आकार, ठीक है। पेट का आकार अगर आ, कहा जाता है कि अगर आपका पेट का आकार, जो गर्भवती महिला है उसके पेट का आकार अगर आ, लंबा है, भारी है और नीचे को झुका हुआ है, तो कहा जाता है कि लड़का होता है उसको, ठीक है। नेक्स्ट सिम्टम्स की बात कर लेते हैं तो नेक्स्ट सिम्टम्स है स्तन, ठीक है। स्तन के आकार में बदलाव होना। तो ऐसा कहा जाता है कि स्तन के आकार में अगर बदलाव आ रहा है, ठीक है, आपके स्तन जो हैं काफ़ी ज़्यादा हैवी हो रहे हैं, ठीक है, हाथ लगाने से भी बहुत ज़्यादा दर्द हो रहा है और कहा जाता है कि राइट स्तन बहुत ज़्यादा बड़ा हो रहा है, तो ये लड़का होने का सिम्टम्स होता है। लेकिन स्तन आपके जो बड़े होते हैं, देखिए स्तन आपके इसलिए बड़े भी हो जाते हैं कि काफ़ी ज़्यादा आपके स्तन में फीड मतलब मिल्क बनने लगता है आपके बेबी के लिए, पिलाने के लिए, तो इस वजह से स्तन जो होते हैं बड़े होते हैं। और कहा जाता है कि राइट स्तन अगर बड़ा होगा तो लड़का होगा, ठीक है। नेक्स्ट सिम्टम्स की बात कर लेते हैं तो वो है ठंडे पैर। कहा जाता है कि अगर पैर जो हैं काफ़ी ज़्यादा ठंडे रहते हैं और रूखे रहते हैं हाथ, तो ऐसा होता है कि ये लड़का होने का सिम्टम्स होता है, ठीक है। नेक्स्ट सिम्टम्स की बात कर लेते हैं तो नेक्स्ट सिम्टम्स है चटपटा भोजन करने की इच्छा होना। अगर आपको प्रेगनेंसी के दौरान चटपटा खाने की बहुत ज़्यादा इच्छा होती है, मतलब चटपटा भोजन आप बहुत ज़्यादा करती हैं, तो ये भी सिम्टम्स जो है लड़का होने का कहा जाता है। मैं अगर अपनी बात करूं तो मेरी प्रेगनेंसी में मुझे बेटे के टाइम पे भी बहुत ज़्यादा चटपटा खाने का मन होता था और मैं बहुत ज़्यादा चटपटा ही खाती थी। तो ये कहा जाता है कि लड़का होने का सिम्टम्स होता है, ठीक है। नेक्स्ट सिम्टम्स की बात कर लेते हैं तो ऐसा माना जाता है कि त्वचा में बदलाव होना ये भी एक सिम्टम्स होता है जो कि लड़के के टाइम पे देखा जाता है, ठीक है। त्वचा में अगर बहुत ज़्यादा सुंदरता, आपकी त्वचा जो है बहुत ज़्यादा खिल रही है, स्किन खिल रही है, ठीक है, बहुत ज़्यादा आप सुंदर दिखने लगी हैं पहले से, तो ये सिम्टम्स भी जो होता है लड़का होने का माना जाता है। लेकिन मैं यहाँ पे एक चीज़ क्लियर करना चाहती हूँ कि मैं अपने बारे में अगर अपना एक्सपीरियंस बताऊँ आपको तो मेरे साथ कुछ उल्टा ही हुआ था इसका। मेरे बेबी बॉय के टाइम पे मेरी जो स्किन थी काफ़ी ज़्यादा डल हो गई थी, मतलब जो स्किन ना डार्क सर्कल काफ़ी ज़्यादा हो गए थे और बहुत ज़्यादा स्किन जो थी रूखी रूखी सी हो गई थी। तो ये मेरे साथ कुछ उल्टा ही हुआ इसका। तो इसलिए शायद होता है कि क्योंकि सबकी जो बॉडी है, सबकी बॉडी अलग होती है, तो सबके सिम्टम्स भी अलग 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 ही होते हैं। फ़िलहाल तो मेरे साथ जो था वो मैंने अपना एक्सपीरियंस आप लोगों के साथ शेयर कर दिया। नेक्स्ट सिम्टम्स की बात कर लेते हैं तो नेक्स्ट सिम्टम्स है बालों का घना और लंबा होना। ऐसा कहा जाता है कि अगर बालों का घना, बाल बहुत ज़्यादा घने हो रहे हैं, लंबे हो रहे हैं, साइन आ रहा है बालों में, चमक मार रहे हैं, तो ये भी लड़का होने का सिम्टम्स माना जाता है। तो इस सिम्टम्स में भी कुछ मेरे साथ कुछ उल्टा ही हुआ था। अगर मैं अपना एक्सपीरियंस कहूँ तो मेरे आ, मेरे बेबी बॉय के टाइम पे ना मेरे बाल इतना ज़्यादा गिरने लगे थे, बहुत ज़्यादा झड़ने लगे थे, तो मेरे साथ कुछ ऐसा हुआ था। तो मैंने आप लोग के साथ अपना एक्सपीरियंस शेयर कर दिया, लेकिन काफ़ी महिलाओं के साथ कुछ उल्टा ही होता है, तो क्योंकि सबकी बॉडी अलग होती है, जैसे कि मैंने आपको बताया, तो हार्मोन्स के ऊपर भी होता है डिपेंड। नेक्स्ट सिम्टम्स की बात कर लेते हैं तो वो है अगर गर्भावस्था के दौरान पेट में जैसे जो उभरी हुई सी लाइन होती है, काली लाइन बनी होती है, तो कहा जाता है कि ये जो सिम्टम्स है लड़का होने का होता है। लाइन अगर आपकी जो है ऊपर से लेके नीचे तक अगर सीधी जा रही है, ठीक है, और बिल्कुल काली डार्क हो रही है, ठीक है, तो ये लड़का होने का सिम्टम्स माना जाता है। और काफ़ी ये सिम्टम्स जो है काफ़ी महिलाओं के साथ मतलब हुआ है, ठीक है। नेक्स्ट सिम्टम्स की बात कर लेते हैं तो दिल की धड़कन, ठीक है। नेक्स्ट सिम्टम्स जैसे है दिल की धड़कन। दिल की धड़कन अगर आपके जो है एक सौ, आपके बच्चे की जो है 140 से कम है, ठीक है, तो ये सिम्टम्स भी जो है लड़का होने का माना जाता है। कहा जाता है कि अगर 140 से कम है दिल की धड़कन तो लड़का ही होता है, ठीक है। नेक्स्ट सिम्टम्स की बात कर लेते हैं तो वो है मॉर्निंग सिकनेस, थकावट होना, कमजोरी होना। अगर मॉर्निंग सिकनेस बहुत कम मॉर्निंग सिकनेस हो रही है, जैसे थोड़ी बहुत हो रही है, ज़्यादा नहीं हो रही। काफ़ी महिलाओं को क्या होता है ना, तीन चार महीने तक लगातार मॉर्निंग सिकनेस रहती है और कभी-कभी तो किसी किसी महिलाओं को क्या होता है पूरी पूरी प्रेगनेंसी जो है मॉर्निंग सिकनेस बनी रहती है। लेकिन अगर आपको सुबह के टाइम पे आपको थोड़ी बहुत हल्की फुल्की मॉर्निंग सिकनेस हो रही, हल्की फुल्की थकावट हो रही, ज़्यादा नहीं हो रही, मतलब जिस जैसे और लोगों को बहुत ज़्यादा होती है तो आपको कम हो रही है, तो ये लड़का होने का सिम्टम्स माना जाता है। तो मैं यहाँ पे अगर अपना एक्सपीरियंस शेयर करूँ तो मेरे बेटे के टाइम पे मुझे मॉर्निंग सिकनेस बिल्कुल भी नहीं हुई थी और बिल्कुल भी आ, मुझे ज़्यादा दिक्कत नहीं होती, कमज़ोरी वगैरह भी कुछ ज़्यादा फील नहीं हुई थी, मतलब थकावट नहीं हुई थी ज़्यादा। तो आ, मेरे साथ यही था, तो ये सिम्टम्स मेरे साथ थोड़ा बहुत ठीक बैठा। अब मैं देखिए, मैंने आपको यहाँ पे इस वीडियो में नौ सिम्टम्स बताए हैं, नौ लक्षण बताए हैं बेटे होने के। तो यहाँ पे आप इन लक्षणों के थ्रू अंदाज़ा लगा सकते हैं, लेकिन कहीं ना कहीं देखिए हंड्रेड परसेंट तो आप इन पे विश्वास नहीं कर सकते, क्योंकि एक ये है कि आप थोड़ा बहुत अंदाज़ा लगा सकते हैं कि मैंने आपको ये सारे जो सिम्टम्स हैं बता दिए हैं, ठीक है। अगर आप लोग के साथ इसमें से एक भी सिम्टम्स मैच करता है तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और जिन जिन का मतलब बेटा हुआ है या बेटी हुई है, कौन कौन से सिम्टम्स थे उनके अंदर, तो वो भी मेरे को ज़रूर शेयर करिएगा ताकि मैं आगे आप लोग के साथ शेयर कर सकूं। देखिए ये वीडियो में जो मैं अब नेक्स्ट जो वीडियो लेके आऊँगी वो बेटी के ऊपर लेके आऊँगी, बेटे होने के क्या क्या सिम्टम्स होते हैं और क्या क्या लक्षण होते हैं वो भी आप लोग के साथ शेयर करूँगी। तो आप आप लोग वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा, हमारे चैनल से बिल्कुल जुड़े रहिएगा ताकि आपको इस तरह की वीडियोस मिलती रहें। चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा और वीडियो को भी लाइक कर दीजिएगा ताकि आपको इस तरह की वीडियोस मिलती रहें। और आप लोग के जो भी डाउट है ना तो आप लोग कमेंट करके ज़रूर बता दीजिएगा ताकि मैं उस पर भी आपके जो डाउट है उनको भी क्लियर कर सकूं, उन पे भी वीडियो बना सकूं। हालांकि ये जो सिम्टम्स मैंने बताए हैं ना, इनका कोई साइंटिफिक प्रूफ नहीं होता है, सिर्फ और सिर्फ आप इनसे अंदाज़ा लगा सकते हैं, क्योंकि ये सिर्फ हमारे जो पूर्वज बड़े बूढ़े लोग हैं वही मानते हैं इन सिम्टम्स को। तो बस शेयर करने का मकसद इतना ही है कि आप सिर्फ और सिर्फ अंदाज़ा अपनी उत्सुकता को कम कर सकते हैं, अंदाज़ा लगा सकते हैं। I hope आपको ये वीडियो हमारी अच्छी लगी होगी, थोड़ी सी भी अच्छी लगी तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करना। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट टॉपिक पे नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye and take care.